बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यार तो आज मैं आपके लिए वो Recipe लेके आया हूँ जो बचपन में आपने बहुत खाई होगी। बहुत ही झटपट Recipe है, मिनटों में तैयार हो जाती है और बहुत ही ईजीली बन जाती है। तो यहाँ पर हमारे पास है सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक से डेढ़ कप हम लेंगे चीनी के, जिसको हमने पैन में ऐड करना है। और इस पैन के अंदर आपने कोई पानी, कोई चीज़ नहीं ऐड करनी। खुश्क पैन के अंदर आपने चीनी ऐड कर देनी है और मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर आपने इसको पकाना है, ठीक है। और बहुत जल्दी ये चीनी जो है पिघलना शुरू हो जाएगी, ये देखिए आप, ठीक है। और जब ये चीनी इस तरह से पिघलना शुरू हो जाए तो फ्लेम आपने लो टू मीडियम कर देना, ठीक है। लो टू मीडियम करेंगे ताकि ये चीनी जल ना जाए और अच्छे से कैरामलाइज्ड हो जाए। तो ये देखें, ये बहुत ही आसानी से हो रही है। और जब ये इस फॉर्म में आ जाए कि ये तकरीबन फिफ्टी परसेंट पिघल चुकी है, तब आपने फ्लेम लो कर देना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये एकदम से जल जाती है, काली हो जाती है। तो इसको हमने देखें अच्छे से कैरामलाइज्ड कर दिया है। अब इसके अंदर हमने दूध ऐड करना है फ्लेम को लोएस्ट करके। कितना दूध? ये तकरीबन एक चौथाई कप हमने इसमें दूध का ऐड किया है। और उसके बाद आपने चम्मच इस तरह से हिलाते जाना है। बहुत ही शानदार तरीके से आपका ये कैरमलाइज्ड सा जो बैटर है ये तैयार हो जाएगा और बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी भी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने इसको थोड़ा सा गाढ़ा करना है बिल्कुल लोएस्ट फ्लेम पे। और जब ये दूध इसमें मिक्स हो जाएगा तब इसमें हमने दो चम्मच घी के या मक्खन के ऐड कर देने हैं, ठीक है। तो अब देखें फ्लेम हमने बिल्कुल बंद कर दिया है। अब हमने जस्ट इसकी करनी है मिक्सिंग, ठीक है। तो ये माशाल्लाह से बहुत ही शानदार गोल्डन सा कलर आ चुका है। अब हम चलते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक ट्रे की तरफ। उसमें हम इस तरह से बटर पेपर रख देंगे, नहीं भी है तो कोई मसला नहीं। इसके ऊपर हम कर देंगे ग्रीसिंग इस तरह से ऑयल या घी की, और उसके बाद हम इसके ऊपर इसको इस तरह से पोर कर देंगे, ठीक है। और इसी दौरान अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ख़ास बात, आपने कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि इस Recipe को आपकी लोकल लैंग्वेज में क्या कहा जाता है, ठीक है। डिफरेंट इलाकों में इसका डिफरेंट नाम है, तो आपने ज़रूर बताना है। अच्छे से प्यालियों को, प्लेटों को साफ़ किया करें। अच्छा, अब यहाँ पे इसकी आप कंसिस्टेंसी देख लें कैसी है। अभी ये काफ़ी गर्म है और हमने इसको ऐसे ही रूम टेम्परेचर के ऊपर रख देना है, ठीक है। ये देखें आप, बिल्कुल अच्छे से हम प्रेस कर देते हैं ताकि इवनली हर साइड पे ये जितनी इसकी जो है थिकनेस हो जाए। उसके बाद आपने इसको देना है स्टे रूम टेम्परेचर पे। तकरीबन पंद्रह बीस मिनट बाद ये थोड़ा सा हार्ड हो जाएगा, ठीक है। हम इसको बाद में मिलते हैं। चलें जी, तकरीबन पंद्रह मिनट हमने इसको स्टे दिया है और ये काफ़ी, ये देखिए थिक हो चुका है, लेकिन अभी कम्प्लीटली हार्ड नहीं हुआ, ठीक है। मैंने भी इसको इसलिए निकाल लिया ताकि मैं इसकी कटिंग कर लूँ। कटिंग ज़रूरी नहीं है, आप इसको ऐसे ही हार्ड रहने हार्ड करने दें, मतलब बड़ा बड़ा हार्ड हो जाता है, उसके बाद वैसे ही तोड़ के भी खा लेते हैं। छुरी को अच्छे से ऑयल लगा के ग्रीस करके आपने इस तरह से इसकी कटिंग करनी है। उसके बाद इसको आपने रख देना है ठंडा होने के लिए। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नहीं होती और बढ़ते जो दूसरे माध्यम में खाने मेरे आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपके इलाके में इसको क्या बोलते हैं। बहुत ही च्यूई होता है, बहुत ही मज़ा होता है। दुआ में याद रखिए, अगली तक अल्लाह हाफिज़।